श्रीमत भागवत महापुरान त्रीतियसकंद अध्याय दस श्रीमत भागवत महापुरान त्रीतियसकंद दशम अध्याय है दस प्रकार की सृष्टी का वर्नन विदुर जी ने कहा, मुनिवर भगवान नारायन के अंतरधान हो जाने पर संपूर लोकों के पितामा ब्रह्मा जी ने अपने देह और मन से कितने प्रकार की स्रिष्टी उत्पन की भगवन इनके सिवा मैंने आप से और जो जो बाते पूछी हैं, उन सबका भी क्रमशा वर्नन कीजिए और मेरे सब संशों को दूर कीजिए, क्योंकि आप सभी बहुग्यों में श्रेष्ट हैं शौनत जी विदूर जी के इस प्रकार पूछने पर मुनिवर मैत्रे जी बड़े प्रसन हुए और अपने हृदे में स्थित उन प्रशनों का इस प्रकार उत्तर देने लगे श्री मैत्रे जी ने कहा अजन्मा भगवान श्री हरी ने जैसा कहा था ब्रहमा जी ने भी उसी प्रकार चित को अपने आत्मा श्री नारायन में लगा कर सो दिवे वर्शों तक तप किया ग्रह्मा जी ने देखा कि प्रले कालीन प्रबल वायू के जखुरों से जिससे वे उत्पन हुए हैं तथा जिस पर वे बैठे हुए हैं वह कमल तथा जल काप रहे हैं प्रबल तपस्या एवं हृदे में स्थित आत्म ज्यान से उनका विज्ञान बल बढ़ गया और उन्होंने जल के साथ वायू को पी लिया फिर जिस पर स्वयम बैठे हुए थे उस आकाश व्यापी कमल को देखकर उन्होंने विचार किया कि पूव कल्प में लीन हुए लोकों को मैं इसी से रचुँगा तब भगवान के द्वारा स्रिष्टी कारे में नियुक्त ब्रह्मा जी ने उस कमल कोश में प्रवेश किया और उस एक के ही भुवा भुवा, स्वा ये तीन भाग किये यद्देपी वह कमल इतना बड़ा था कि उसके चौदा भुवन या इससे भी अधिक लोकों के रूप में विभाग किये जा सकते थे जीवों के भोग स्थान के रूप में इन ही तीन लोकों का शास्त्रों में वर्णन हुआ है जो निश्काम कर्म करने वाले हैं उन्हें महा, तपा, जना और सत्य लोक रूप ब्रहम लोक की प्राप्ती होती है विदुर जी ने कहा, ब्रहमन आपने अद्धुत कर्मा विश्वरूप श्वीहरी की जिस काल नामक शक्ती की बात कही थी, प्रभू उसका खृपया विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए श्री महत्रे जी ने कहा, विश्व का रूप आंतर बदलना ही काल का आकार है, स्वयन तो वहा निर्विशेश, अनादी और अनन्थ है उसी को निमित्र बनाकर भगवान खेखेल में अपने आपको ही स्रिष्टी के रूप में प्रकट कर देते हैं पहले यह सारा विश्व भगवान की माया से लीन होकर ब्रहम रूप से स्थित था उसी को अव्यत्मूर्ती काल के द्वारा भगवान ने पुनाप प्रिथक रूप से प्रकट किया है यह जगत जैसा अब है वैसा ही पहले था और भविश्य में भी वैसा ही रहेगा इसकी स्रिष्टी नो प्रकार की होती है तथा प्राकृत्वे कृत्भेट से एक दस्वी स्रिष्टी और भी है और इसका प्रले काल द्रवे तथा गुणों के द्वारा तीन प्रकार से होता है अब पहले मैं दस प्रकार की स्रिष्टी का वर्णन करता हूँ पहली स्रिष्टी महत्तत्व की है भगवान की प्रेन्या से साथवादी गुणों में विशमता होना ही इसका सोरूप है दूसरी स्रिष्टी आहंकार की है जिससे प्रिथवी आदी पंच भूत एवं ज्यानिंद्रिय और कर्मिंद्रियों की उत्पत्ती होती है तीसरी स्रिष्टी भूत सर्ग है जिसमें पंच भूतों को उत्पन करने वाला तनमात्रावर्ग रहता है चौथी स्रिष्टी इंद्रियों की है यह ज्ञान और क्रिया शक्ती से संपन होती है पांचवी स्रिष्टी सात्विक अहंकार से उत्पन हुए इंद्रिया धिश्ठाता देवताओं की है मन भी इसी स्रिष्टी के अंतरगत है छटी स्रिष्टी अविद्या की है इसमें तामिस्र, अंध्रतामिस्र, तम, मोह और महामोह ये पांच गाठे हैं यह जीवों की बुद्धी का आवर्ण और विक्षेप करने वाली है यह च्छा प्राकृत स्रिष्टिया है अब वैकृत स्रिष्टियों का भी विवर्ण सुनो जो भगवान अपना चिंतन करने वालों के समस्त दुहकों को हार लेते हैं यह सारी लीला उन्हीं श्रिहरी की है वे ही ब्रह्मा के रूप में रजोगुन को स्वीकार करके जगत की रचना करते हैं च्छा प्रकार की प्राकृत स्रिष्टियों के बाद सात्वी प्रधान वेकृत स्रिष्टि इंच्छा प्रकार के स्थानवर विक्षों की होती है वन्सपती, ओशधी, लता, त्वकसार, वीरुध और डुरू इनका संचार नीचे, जड़ से उपर की ओर होता है इनमें प्राया ज्यान शक्ती प्रकट नहीं रहती ये भीतर ही भीतर केवल स्पर्ष का अनुभव करते हैं तथा इनमें से प्रतेक में कोई विशेश गुर रहता है आठवी स्रिष्टी तिरेग योनियों, पशुपक्षियों की है वह 28 प्रकार की मानी जाती है इनहें काल का ज्यान नहीं होता तमोगुर की अधिक्ता के कारण ये केवल खाना पीना, मैथुन करना, सोना आदी ही जानते हैं इनहें सुंगने मात्र से वस्तूओं का ज्यान हो जाता है इनके हृदे में विचार शक्ती या दुरदर्शिता नहीं होती साधुश्रेष्ट, इन तिरेकों में गो, बकरा, भेंसा, खृष्णम्रिग, सुवर, नीलगाय, रुरुनामकम्रिग, भेंड और उूठ ये द्विशफ दो खुरों वाले पशु कहलाते हैं गधा, घोडा, खचर, गौरुम्रिग, शरफ और चमरी ये एकशफ एक खुरवाले हैं अब पांच नकवाले पशुपक्षियों के नाम सुनो कुत्ता, गीदर, भेडिया, बाग, बिलाव, खरगोश, साही, सिंग, बंदर, हाथी, कच्छुआ, गोह और मगर आदी, पशु हैं कंक, बगुला, गिध, बटेर, बास, भास, भल्लूक, मोर, हंस, सारस, चक्वा, कौ और उल्लू आदी उरने वाले जीव पक्षी कहलाते हैं विदुर जी, नवी स्रिष्टी मनुष्यों की है, यह एक ही प्रकार की है, इसके आहार का प्रवाह उपर, मुह से नीचे की ओर होता है मनुष्य लजोगुन प्रधान, कर्म परायन और दुह खुरूप विश्यों में ही सुख मानने वाले होते हैं स्थावर, पशुपक्षी और मनुष्य, यह तीनों प्रकार की स्रिष्टिया तथा आगे कहा जाने वाला देवसर्ग वैकरित स्रिष्टी है, तथा जो महत्तत्वादी रूप वैकारिक देवसर्ग है उसकी गणना पहले प्राकरित स्रिष्टी में की जा चुकी है इनके अतिरिक्ट सनत कुमार आदी रिशियों का जो कौमार सर्ग है, वह प्राकरित वैकरित दोनों प्रकार है देवता, तितर, असुर, गंधर वपसरा, यक्षराक्षस, सिद्धचारन विद्याधर, भूत प्रेत पिशाच और किन्नर किमकुरु शश्वमुक आदी भेच से देव स्रिष्टी आठ प्रकार की है विदुर जी, इस प्रकार जगत करता, श्री ब्रह्मा जी की रची हुई यह दस प्रकार की स्रिष्टी मैंने तुम से कही अब आगे मैं वन्श और मनवंत रादी का वर्नन करूंगा इस प्रकार स्रिष्टी करने वाले सत्य संकर्प भगवान हरी ही ब्रह्मा के रूप से प्रतेक कर्प के आदी में रजोगुन से व्याप्थ होकर स्वयन ही जगत के रूप में अपनी ही रचना करते हैं